तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 47 में हमसे क्या पूछा गया है। A force of 12 newton starts acting on a body kept at rest. तो बॉडी हमारे यहाँ पे क्या है रेस्ट पे, और फोर्स यहाँ पे कितना लग रहा है 12 न्यूटन का लग रहा है। Find the momentum of the body at 1 second, 2 second and 5 second after the force acting on it. तो हमें यहाँ पे क्या निकालना है, मोमेंटम निकालना है डिफरेंट टाइम इंटरवल पे। तो करते हैं यहाँ पे इसको सॉल्व। तो फोर्स का फॉर्मूला हम यहाँ पे क्या यूज करेंगे, force equal to P T minus P one, and यहाँ पे हमारा क्या आ जाएगा डिफरेंट टाइम इंटरवल के लिए हम डेल्टा टी या नॉर्मल टी लिख लेते हैं। अब हमें यहाँ पे क्या लेना है, टी की वैल्यू जीरो लेना है एंड पी वन को भी हम यहाँ पे जीरो मान के चलते हैं। तो ये हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा फोर्स इक्वल टू, तो जो फोर्स है वो हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, वो हमारे यहाँ पे हो जाएगा P two upon T. Cross multiply करेंगे तो हमारा जो मोमेंटम है वो हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा फोर्स मल्टीप्लाई टाइम। तो ये हमारे यहाँ पे क्या है चेंज इन मोमेंटम है एंड ये हमारे यहाँ पे क्या है टाइम है। अगर हम यहाँ पे टी की वैल्यू एंड पी वन की वैल्यू जीरो लेंगे तो ये हमारे यहाँ पे फॉर्मूला निकल के आ जाएगा। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो P two equal to F multiply T निकल के आ जाएगा। एफ हमारा फोर्स है, टी हमारे यहाँ पे टाइम है एंड पी टू हमारे यहाँ पे क्या है मोमेंटम ऑफ द बॉडी है। अब हम यहाँ पे डिफरेंट टाइम इंटरवल की बात कर लेते हैं। अगर मैं यहाँ पे T equal to one second लेके चलूँगा तो ये हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा P two equal to F multiply one. तो फोर्स हमें यहाँ पे कितना रखा है ट्वेल्व न्यूटन एंड वन हमारे यहाँ पे क्या टाइम है वन सेकेंड, तो ये हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा ट्वेल्व न्यूटन सेकेंड हो जाएगा। अगर मैं यहाँ पे टाइम लेके चलूँगा टू सेकेंड का तो ये हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा P T equal to twelve multiply two second, तो ये हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा ट्वेंटी फोर न्यूटन सेकेंड हो जाएगा, क्योंकि ट्वेल्व हमारे यहाँ पे क्या था न्यूटन था। सेम एज इट इज़ मैं यहाँ पे थर्ड पॉइंट की बात कर लेता हूँ, तो टी इक्वल टू हमें यहाँ पे फाइव सेकंड लेके चलना है, तो पी टू इक्वल टू हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा twelve newton multiply five second. Twelve newton को फाइव सेकेंड से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा सिक्सटी न्यूटन सेकेंड आ जाएगा। तो हमने यहाँ पे डिफरेंट टाइम इंटरवल पे इसका मोमेंटम निकाल लिया है। होप आपको समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।